Hello Guys, Good Morning Good Morning, Kaliaani बोलो Good Morning Friends Good Morning Friends आप लोग इतने सारी लोग आते हैं इतना विउँ देखते हैं बहुत सारा विउज आता हैं लेकिन कमेंन्स करते हैं बहुत कम है यह क्यों अप लोग कमेंट करेंगे तो मुझे पता चलेगा ना मैंने वीडियो डाले हैं आप लोग से रिक्वेस्ट करती हूं आप लोग मुझसे बात कीजिए कमेंट कीजी अभी वीडियो डाल लिए करते हूं है लेकिन यह स्विदियो Pen Drive क्रूवर करती हो लेकर अभी मैंने सोच्छा है कि tą जादा अच्छी तरह से जूढने के लि लोग में कितना इंज्यॉई किया, अप लोग में गए हो के नहीं जो मेरे पास वीडियो आई तो के बाद कासॉर जो है एक प्यारा जगह है, मनी करनी का वहाँ का भी वीडियो के डालूगी तो जो मेरे में में मेमरी से मैं आपलोंके साथ भी शैर करोगी लव यू गाइज लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे लाइफ जर्णी में आप लोग भी हमारे फैमिली है ना है ना है लव यू गाइज अच्णी में लाइज यू अच्छाइब लाइज आग्छाइब लाइजि अ हैवारे ने बड़े लुक्तितम्त हैंग। मेरा अंदर जा दिया परव मम्मी को ऐसा उपर डाल गोल हूँ बरफ फोटा ममी नीच जोई गोल गोल ऐसा बरफ गोल गोल मम्मी को पड़ा मेरा जाउन्सिक जा गोल गोल हूँ एककोowan कि गोलतानल गूले विदा गोल परफ चीज मम्ममी को गोले फोट जाल हूँ अव गोलchlag काम गोम्मना कि अट्सक्वाश्यगाआ। डि मिन मुझाए जाए था जोड़े यह। जोड़े चल्छामे क्aráख्याники? इस तरह से पापा के साथ खेल रही है कल्यानी इसको थंडी लग रही है बरफ से पापा कल्यानी के उपर डाल रहे लेकिन मेरा फोटो बराबर नहीं आया वीडियो बहुत थंडी लग रहे थे हाथ से वह गिर रहा था मोबाल पफि सेल रहा था ग्लोष गर पे रह गया कॉर्टन वाला ग्लोष हाथ में इसके तो इसके हाथ में बरफ लगया है तो पपा उसको प्यार कर रहा है . हात में थंडी लग गई उसका हाथ को यह कर रहा है और ये हम लोग है ना ये वीडियो उदर हम लोग कार जो है ना अंदर जाने के लिए ढूंड रहे थे वहाँ पीछे एक बड़ी शिव मंदिर है जो हम लोग 6 साल पहले गहते शादी के बद हनीमून में वह वाला सब बन था बहुत लोग डाउन के बन था वो पीछे का बुरा बरफ का मंदिर है शिव मंदिर वहाँ जाने ही नहीं दे रहे थे इस बार इस साल यह हम लोग सेकेंड टाइम गया है कल्यानी के साथ फर्स टाइम गया है मनाली पर 5-6 यह बैक हम लोग गय हो आगे पीछे हो गया है अभी थोड़ा थैंक यू फो वाचिंग इदर आ गया है सब्सक्राइब इदर आ गया है कि यहां पर उसको जल्दी से बैटना है थंडी लग रहा था ना आत में